Good morning students, today we are going to start our exercise 1.2 First sum is, write down a pair of integers whose sum is minus 9 Two pairs बताने हैं इंटीजर के जिनको plus करके हमारा जो अंसर है, वो क्या है? minus 9 तो students एक बात का खास ध्यान रखना इन sums को करने के लिए कोई एक अंसर नहीं है इसके बहुत सारे अंसर हो सकते हैं बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जो हमारी बड़ी रकम होगी बड़ा नंबर होगा उसके आगे हमने कौन सा sign लेना है minus का और जो smallest number होगा उसके आगे plus का क्योंकि हमारा जो अंसर है वो क्या है negative तो एक अंसर मैं आपको बता रही हूँ जैसे है minus 15 plus 6 minus 15 plus 6 देखिए plus minus minus 15 में से 6 less किये तो हमारा अंसर क्या आगया minus 9 क्योंकि बड़ी रकम क्या आगे क्या है minus तो इसका और भी अंसर हो सकते हैं जैसे minus 20 plus 11 तो इसको solve करके भी क्या आता है minus 9 जैसे कि minus 9 plus 0 उसका अंसर भी क्या आता है minus 9 तो आपके जो अंसर है वो अलग-लग हो सकते हैं लेकिन उनका जो plus है वो कितना आना चाहिए minus 9 next sum है write a negative integer and a positive integer whose sum is minus 15 जैसे कि हमारा जो negative है वो क्या आगया minus 18 और जो positive है वो क्या आगया 3 तो plus minus minus 18 में से 3 less किये 15 तो देखिए हमारा बड़ी रखम के आगये minus 7 वो अंसर में भी क्या आगया हमारा minus तो इस तरीके से जो आपकी 1.2 है वो आपने complete करनी है next exercise है 1.3 यह exercise कहा है multiply इसमें सारे sum कौन से है multiply के तो first sum है 9 and minus 11 तो बहुत ही simple sum है and की जगे पे आप कौन से sign पुट करोगे multiply और minus 11 को आप ले लोगे bracket में तो 11, 9 जा 99 negative है answer में भी कौन से sign आगया minus का next sum भी है find product product means multiply तो minus 5 into 7 into minus 4 पहले आप इन 2 terms की multiply कीजिए 7, 5 जा 35 negative है तो minus का sign इधर क्या है minus 4 अब इन दोनों को multiply करेंगे तो मारा answer आता है 140 और multiply के अंदर minus minus क्या हो गया plus next sum है simplify by using suitable properties of multiplication हमने multiply की property यूज करनी है देखिए जैसे कि यह minus 3 into 5 plus minus 3 into 3 देखिए यह multiply है बीच में कौन सा sign है plus यहाँ पे भी क्या है multiply तो इन दोनों टरम्स में आप देख सकते हैं जो minus 3 है वो common है तो minus 3 को हमने क्या ले लिया common multiply तो यहाँ minus 3 लेके यहाँ पे क्या बच गया 5 और इदर से भी minus 3 हमने बाहर ले लिया तो इदर क्या बच गया हमारा 3 यहाँ पे कौन सा sign है 3 plus का sorry तो 5 और 3 कितने होगे 8 और 8 को 3 से multiply करोगे तो गया आएगा minus 24 एक sum हो रहा है जैसे 16 into minus 68 plus 16 into minus 32 तो इन दोनों में common देखिए क्या है 16 इन दोनों में common है 16 तो इस 16 को common लेके यहाँ पे क्या आगया minus 68 और इदर क्या आगया minus 32 minus minus plus 68 and 32 कितने होगे minus 100 तो 16 को 100 से करोगे तो minus 16 100 तो students 1.2 आपने complete करनी है और 1.3 के जो 3 parts है वो आपने अच्छे से complete करने है Thank you students